नौजवान से, महिलाओं से, दलितों से, पिछड़ों से सबसे नफरत है इनको। इनको तो मोहब्बत है दंगा फसाद से, इनको मोहब्बत है मारपीट से, इनको मोहब्बत है कि बस हिंदू मुसलमान को लड़ा दो, उससे इनको मोहब्बत है। इनको मोहब्बत है देश को तोड़ दो, समाज में आग लगा दो, इनको उससे मोहब्बत है। कुछ काम नहीं करना है, हमको सिर्फ हिंदू मुसलमान पर वोट मांग लेना है, मंदिर मस्जिद पर वोट मांग लेना है, दंगा फसाद करके वोट ले लेना है।
जहरीली शराब से हुई छपरा में मौत के बाद से लगातार अपोजिशन हंगामा कर रहा है, लेकिन इस दौरान जो सत्ता पक्ष के लोग हैं उन्होंने प्रधानमंत्री मोदी से इस्तीफा की मांग कर दी है। कारी साहब, आप लोग हाउस से निकल करके बाहर प्रधानमंत्री से इस्तीफा की मांग कर रहे हैं?
भाजपा के लोग हाउस चलने ही नहीं देना चाहते हैं, जनहित के मुद्दे हैं और चलने नहीं दे रहे हैं। लगातार सभापति महोदय समझा रहे हैं कि भाई आपकी बात जो है आप बताइए, हम लोग सुनेंगे आपकी बात, आप किस लिए हल्ला कर रहे हैं, आप बताइए तो सही हम बात। लेकिन जो जनहित के मुद्दे हैं, सिंचाई का मामला है, दवाई का मामला है, बेरोजगारी का मामला है, और भी बहुत सारे इश्यूज हैं जनहित के जुड़े हुए छोटे छोटे मामले हैं गांव के, कस्बा के, उन मुद्दे पर बात होगी। पांच दिन का तो सत्र है, इसमें कुछ Bihar के काम, Bihar की जो है बातें हो जाए, जो काम आ, काम का मामला है, बहुत सारे इश्यूज हैं, बहुत सारे मामले हैं जो जनता से जुड़े हुए सवाल हैं, लेकिन ये लोग नहीं चाहते क्योंकि इनको विकास से, काम से, नौजवान से, महिलाओं से, दलितों से, पिछड़ों से सबसे नफरत है इनको। इनको तो मोहब्बत है दंगा फसाद से, इनको मोहब्बत है मारपीट से, इनको मोहब्बत है कि बस हिंदू मुसलमान को लड़ा दो, उससे इनको मोहब्बत है। इनको मोहब्बत है देश को तोड़ दो, समाज में आग लगा दो, इनको उससे मोहब्बत है। इनको काम से कोई, चूंकि इनके क्षेत्र में भी काम होगा, इनके भी सवालात है, ये उठाएंगे तो इनके भी क्षेत्र में काम होगा, लेकिन इनको पता है कि हम अपने क्षेत्र में काम नहीं करेंगे, हमको काम नहीं करना है, हमको सिर्फ हिंदू मुसलमान पर वोट मांग लेना है, मंदिर मस्जिद पर वोट मांग लेना है, दंगा फसाद करके वोट ले लेना है। इसलिए इनको कोई मतलब नहीं कि Bihar के लोगों को और Bihar वासियों को काम से मतलब है। Bihar के लोग इनकी नीति को समझ चुके हैं, इनको नकार दिए हैं, इसलिए ये लोग बिलबिलाए हुए हैं, छटपटा रहे हैं। अगर यहां इस्तीफा मांग रहे हो तो मोरबी में इस्तीफा लो प्रधानमंत्री से। वहां भी हजारों लोग गुजरात में जहरीली शराब पी के मरे हैं, वहां भी शराब पर प्रतिबंध लगा हुआ है, वहां भी इस्तीफा ले लो मुख्यमंत्री या पहले वाले मुख्यमंत्री जो भी प्रधानमंत्री उससे मांगो। योगी जी जो बड़ी बड़ी बातें करते हैं, उनके यहां भी दलितों का रेप हो रहा है, भाजपा के एमएलए कुलदीप सिंगर करते हैं, क्या उन पर कार्रवाई होती है? कर्नाटक में भाजपा एमएलए ब्लू फिल्म देखते हैं विधानसभा में बैठ करके, इनको तो ब्लू फिल्म से मोहब्बत है, ये न समझिए क्या कार्रवाई हो रही है। योगी जी के यहां भी हजारों लोग मर चुके हैं, दर्जनों लोग मरते रहते हैं जहरीली शराब से, योगी जी से इस्तीफा ले लो। मध्य प्रदेश में दर्जनों लोग हमेशा जहरीली शराब से मरते रहते हैं, उनसे इस्तीफा ले लो। बताओ, ये लोग करेंगे नहीं, चूंकि इनको काम से मतलब खाली हो हंगामा करना है। तो हम लोग निकले कि भाई अगर तुम इस्तीफा मांग रहे हो, अरे भाई जो शराब का कारोबारी यही लोग तो हैं, इन्हीं के एमएलसी ने पकड़ाए थे शराब के हालत में, क्या कार्रवाई किया इन्होंने, इतना इनको दर्द है अगर तो। तो हम लोग जो लोग मरे हैं उनके प्रति संवेदना है, हम उनके परिवार के साथ खड़े हैं, लेकिन अपराधी पकड़ाए हैं, पकड़ा रहे हैं, छपरा में पकड़ाए हैं, पुलिस लगातार वहां कैंप किए हुई है, किसी को बख्शा नहीं जाएगा, कार्रवाई होगी, हो रही है।
ये लोग इल्जाम लगा रहे हैं कि माइक जो है वो बंद कर दिया गया।
बताइए एक आदमी बचाओ। कहा गया है, मुख्यमंत्री जी ने बार बार कहा कि आप नाम बताइए कौन लोग कारोबार कर रहे हैं, हम उसको इनाम देंगे। नाम बताने वाले को इनाम दिया, क्यों नहीं नाम बता रहे हो? खाली बस हंगामा।
कह रहे हैं कि हमारा माइक बंद कर दिया जा रहा है, आवाज नहीं जा रही है।
उनका माइक कौन बंद करेगा? गलत, मतलब सभापति महोदय पर भी आरोप लगा रहे हैं। इनके प्रति, इनके पास कोई सम्मान नाम की चीज तो है नहीं, कुछ भी बोल देना है ना। जिनको इंसानियत से थोड़ी भी मोहब्बत नहीं, वो कुछ भी बोल देंगे।
तो ये थे आरजेडी के एमएलसी कारी सुहैब, जिन्होंने साफ तौर पर कहा कि मोरबी में जिस तरह की घटना हुई थी, 200 लोगों की मौत हुई थी, इस मामले पर हमने प्रधानमंत्री मोदी से इस्तीफे की मांग की है। और अगर यहाँ पर ये लोग बात कर रहे हैं जहरीली शराब को लेकर के, तो ये लोग बताएं कि किन लोगों ने शराब का कारोबार किया, किन लोगों के सामने शराब पेश की जिसकी वजह से मौत हो गई, इसलिए हमने प्रधानमंत्री मोदी से इस्तीफे की मांग रखी है।